हेलो दोस्तों, आज का ये मेरा वीडियो उन सभी माता पिताओं को समर्पित है जो अपने बच्चों को बचपन से ही जीनियस बनाना चाहते हैं। अगर आप अपने बच्चों को बचपन से ही जीनियस बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिए और पूरा देखिए। बच्चों के मानसिक विकास में माता-पिता और घर के माहौल का बहुत ही बड़ा रोल होता है। जिस प्रकार बच्चों का शारीरिक विकास के लिए उनका काफ़ी ध्यान रखा जाता है, उसी प्रकार मानसिक विकास के लिए भी आपके बच्चों को एक अच्छा माहौल और आपके प्यार का, दुलार का बहुत ज़रूरत होता है। दोस्तों, आजकल बढ़ती स्पर्धा के दौड़ में आगे बढ़ने के लिए बच्चों को शार्प माइंडेड होना बहुत ही ज़रूरी है। आपके बच्चों को वो सब कुछ पता होना चाहिए जो उनके लिए जानना ज़रूरी है। हर माता-पिता का सपना होता है कि उनका बच्चा बहुत ही बुद्धिमान बने और पढ़ाई में आगे निकल जाए। लेकिन क्या आप जानते हैं, बच्चों को बुद्धिमान बनाना आपके हाथ में है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ये आपके हाथ में ही है। दोस्तों, जैसे आप बहुत अच्छे से जानते ही होंगे कि माँ का दूध बच्चे के दिमागी विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। नवजात के लिए माँ के दूध से अच्छा कोई भी आहार नहीं होता है। एक तरफ जहाँ स्तनपान से बच्चों को गंभीर बीमारियों से बचाया जा सकता है, वहीं यह बच्चों के दिमागी विकास के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। रिसर्च में यह पाया गया है कि स्तनपान करने वाले बच्चे ज़्यादा स्वस्थ और बुद्धिमान होते हैं। अगर बच्चों को एक खुशनुमा माहौल दिया जाए, खाने में पौष्टिक आहार दिया जाए, तो बच्चों को बुद्धिमान बनाना थोड़ा आसान हो जाता है। बच्चों के दिमागी विकास और उन्हें बुद्धिमान बनाने के लिए ज़रूरी है कि बच्चों के साथ छोटे-छोटे दिमागी खेल खेले जाएं। पहले उन्हें विस्तार से खेल के तरीके बताएं, फिर उनके साथ बच्चा बनकर ही खेलें और गलती होने पर उन्हें अवश्य बताएं, जिससे वे उस गलती को दोबारा करने से बचेंगे। इस खेल की मदद से उनका दिमाग तो तेज होगा ही, साथ ही साथ उनको बहुत मज़ा भी आएगा। बच्चों का दिमाग तेज करने के लिए उन्हें प्यार और दुलार के भी बहुत ज़रूरत होती है। एक रिसर्च के अनुसार जो महिलाएं अपने नवजात को ज़्यादा प्यार व दुलार देती हैं, उनके बच्चों के दिमाग के हिपोकैम्पस क्षेत्र में ज़्यादा नर्व कोशिकाएं बनती हैं, जिससे बच्चों का दिमाग बहुत तेज होता है। माँ से लगाव होने पर बच्चों के दिमागी विकास पर काफ़ी असर होता है।
बच्चों की दिमागी विकास के लिए उन्हें पौष्टिक आहार की बहुत ज़रूरत होती है। बच्चों को खाने में हरी सब्जियां, फल, दूध, मेवे, अंडे आदि जैसे खाद्य पदार्थ देना चाहिए। बच्चों को जंक फूड का सेवन जितना कम कराएं उतना ही उनके लिए अच्छा होगा। बच्चों को हर रोज़ सुबह भीगा हुआ अंकुरित अनाज या बादाम दिया ही जाना चाहिए। उससे उनका याददाश्त काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। पौष्टिक आहार के साथ साथ पर्याप्त नींद लेना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। अमेरिका में हुए एक रिसर्च के अनुसार दोपहर में खाना खाने के बाद करीब एक घंटे की नींद लेने से बच्चों की याददाश्त काफ़ी हद तक बढ़ती है। उस रिसर्च के मुताबिक दिमाग को बहुत ही मजबूत बनाने और किसी भी चीज़ को सीखने के लिए दोपहर की नींद लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। बच्चों को स्ट्रांग बनाने के लिए उन्हें किताबों का शौकीन होना बहुत ही ज़रूरी है। बच्चों के दिमागी विकास के लिए आजकल नई नई तकनीक आ चुकी है, लेकिन हम किताबों से मिलने वाली ज्ञान को कैसे भूल सकते हैं। ज़्यादातर बच्चों को किताबें पढ़ने का शौक़ होता है। आपको बच्चे के इस शौक़ में बाधा बनने की जगह उन्हें किताब पढ़ने के लिए प्रेरित करना चाहिए। यह हर उम्र के बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे उन्हें हर तरह की ज्ञान मिलता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आपने मुझे सुनने के लिए अपना इतना कीमती समय दिया, उसके लिए दिल से मैं आपका आभारी हूँ। ओके दोस्तों, thank you very much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे।